रसूर्पूर से बालाजी निजा चड़ाने आ रहा ट्रैक्टर पलता, मची चीक पुकार, आर्पीस गार्डन के समीब हुआ हादसा, बारा लोग हुए घायल, फिरोजाबाद, जिले के शिकोहाबाद रसूर्पूर से बालाजी मंदर पर निजा चड़ाने आ रहा शद्धालों से भरा ट्रैक्टर अनियंत्रित होकर आर्पीस गार्डन के समीब पलत गया, जिससे उसमें सवार महिला, पुरुष और बच्चों में चीक पुकार मच गए, हादसे में बारा लोग घायल हो गए है घटना की जानकारी होते ही लोगों की भीड एकत्रित हो गए, मौके पर पहुंचे लोगों ने घायलों को आटो में बैठा कर अस्पताल भेज दिया, उधर घटना के बाद चालक ट्रैक्टर को लेकर भाग गया, फिरोजाबाद जिले के थाना मक्षनपूर के गाउं अश्तेदारों को साथ लेकर ट्रैक्टरों से नेजा चढ़ाने बाला जी आ रहा था, नेजा में तीन ट्रैक्टर शामिल थे, जिन में से एक ट्रैक्टर को पवन नाम का युवक चला रहा था, प्रतिक्षदर्शियों के अनुसार चालक ट्रैक्टर को तेज रवतार पर आ रहा था, जैसे ही ट्रैक्टर आरपी गार्डन के समीब पहुंचा तो अन्यंत्रित होकर पलट गया, जिससे ट्राली में बैठी महिला, बच्चीयों में चीक पुकार मच गई, हाथसे में दस महिला और किशोरियां घायल हुई है, जिसमें एक महिला सुनेना पैंतालिस क की हालत कमभीर होने पर परिजन उन्हें सीधे फिरोजबाद ले गए है, शेशनौश रधालूओं को अस्पताल में भरती कराया गया है, जिनमें सीमा देवी पत्नी वीरेंद्र, भूरी पुत्री शशी, शिवानी पुत्र रामृतन, चान्दनी पुत्री उमेश, शिर्प करना हुई है, क्या हुआ है, यह मेरे गाम से नहीं जा रहा था, राजन सींग का, उसमें ट्रेक्टर पलट याने के करना कुछ लोगों गायल हुए, कितने लोग करीब आए लोगों होंगे 20-25 लोग, करना से कहा जा रहा है थे, यह रसूलपर से बाला जी, शिकोबाद, य मेरे गाम के एक राजन सींग है, राजन सींग का नेरे जा रहा था, तो ट्रेक्टर का खुख फूटने से करना जिसमें 10 लोग तकी जायल हैं, और उसमें से दो लोगों की हालत ज्यादा कम ली रहे, जिनें ऑस्पीटल में पहुचा दिया गया है, और बागी लोग यहां पर बिलाज चल रहा है, और उनको अम्दूलेंस की साहता में ली थी, अम्दूलेंस दारा भी उनको ऑस्पीटल पहुचा दिया गया,